हेलो दोस्तो कैसे हो आप सब उमीद करता हूँ सब ठीक ही होंगे दोस्तो आप तो जानते ही होंगे दुनिया में एक जैसा मौसम कहीं नहीं होता है कहीं पर बहुत ज़ादा ठंड पड़ती है तो कहीं पर गर्मी के कावेंट चोटी का पसीना एडी तक आ जाता है और हमारे भारत की बात की जाए तो यहाँ पर तो सभी तरह के मौसम होते है लेकिन आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ दुनिया की कोछ ऐसी जगाओं के बारे में जहाँ थोड़ी बहुत नहीं बलकि इतनी जादा ठंड पड़ती है कि हम सब मैंसे शायदी कोई जी भी तरह पाए और क्या मापर लोग रहते होंगे या नहीं तो ज़्यादा टाइम ना वेश्ट करते हुए चलि इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं रोजर्स पास यूएस के मॉन्टाना में मौजूद रोजर्स पास एक बेहदी थंडी जगा है यह जगा समुदूरी सतर्य से लगवग सत्रे सो दस मीटर उची है वैसे तो यह जगह हरियाली से घिरी हुई है दोस्तों लेकिन फिर भी हम में से कोई भी यहां नहीं रहना चाहेगा क्योंकि रोजर्स पास का तापमान होशड़ा देने वाला होता है 1954 में तो यहां सारी हदे ही पार हो गई और इस जगह का सबसे कम तापमान माइनस 57 डिग्री सेल्जियस मापा गया इसकी ठंड़क का अंदाज आप इसी बास से लगा सकते हो दोस्तों कि यहां का सामने तापमान 25 डिग्री सेल्जियस होता है और यह तो माइनस 57 डिग्री सेल्जियस है स्नैक दोस्तो स्नेक सडक के किनारे मौझूद एक गाओं है जो कनाड़ा के युकोंड में मौझूद है ये नौथ अमेरिका की सबसी थंडी जगा है जहां का तापमन बहुत कम रहता है दोस्तो इस गाओं में 3 फरवरी 1947 को इतना कम तापमन मापा गया जिसने इसे दुनिया की सबसे थंडी जगाओं की लिष्ट में काफी उपर लाग खड़ा कर दिया तीन फरवरी 1947 को दोस्तों इसनेक में लगबग माइनस 63 डिग्री सेल्सेश टेंपरेचर रिकॉर्ड किया गया जो कि इसे दुनिया का काफी थंडा स्थान बना देता है North Ice दोस्तों Greenland में मौझूद North Ice एक विष्ट सेंटर है ये Greenland की सतर पर मौझूद बेर थंडी जगा है और समुद्री सतर से 2341 मीटर उचाई पर है दोस्तों ये दुनिया के सबसे थंडी जगाँ में से एक है यहां कान्यूमतम टापमान माइनस 66.1 डिगरी सेल्सेय तक मापा गया है ये उत्तरी अमेरिका में मापा गया सबसे कम टापमान है इसलिए North Ice उत्तरी अमेरिका की सबसे थंडी जगाँ में से एक है ओई माकॉन दोस्तों ओई माकॉन रूस की इंडी गिर का नदी पर मौजूद एक बेहदी फेमस जगा है इसे दुनिया की सबसे ठंडी जगा माना जाता है साल 2011 की जंगर्णा के अनुसार इस भेहन का ठंडी जगा में अभी 500 से 900 लोग स्थाई रूप से रहते हैं ओई माकॉन में अन्टार्टिका जैसा परफिला और बेहदी ठंडा वातरण मौजूद है यहां पर सामने रूप से ही काभी ठंड रहती है दोस्तों लेकिन 6 फरवरी 1933 को यहां बहुती कम तापमन मापा गया जो की लगवग माइनस 71.2 डिग्री सेल्सियस था यह तापमन इस जगाओ को दुनिया की सबसे ठंडे स्थानों में से एक बनाता है दोस्तों यह रूस के ही सखा रेपरफिलिक के वर्खोयांसक में मौजूद है और यह याना नदी के किनारे पर बसा है वर्खोयांसक वर्फ से डखा रहता है कभी-कभी यहां का तापमन बेहरती कम हो जाता है फरवरी 1892 में यहां का नियुंदम तापमन माइनस 75.8 डिग्री सेल्सियस मापा गया इसलिए यह दुनिया के सबसे ठंडे स्थानों में से एक है माउंट मिकिनली दोस्तो अलास्का में मौझूद माउंट मिकिनली जो की एक परवत स्थानकला है वो भी दुनिया की सबसे ठंडी जगों में से एक है माउंट मिकिनली को देनाली के नाम से भी जाना जाता है यह परवत स्थानकला काफी उची है एकॉन का कुवा और माउंट एवेश्ट के बाद माउंट मेकिनली दुनिया की सबसे प्रिसित दोर सुमसान पाड़ी है यहां का तापमान भी सरीर जमा देने वाला होता है यहां का न्यूंतापमान माइनस 73 डिवी सेल्जियस है जो कि इसे काफी ठंडा बनाता है दोस्तो पूर्वी अन्टार्क्टिका के पास मौजूद यह जगा बहर ठंडे और वरफीले मौसम से घरी है यह अन्टार्क्टिका का सबसे उंचा वरफीला स्थान है यह प्रत्वी के सबसे सूके स्थानों में से एक भी है और यहां हर साल एक से तीन सेंटिमिटर तक की बरफबारी होती है जो कि इसे और भी ठंडा बना देती है डॉम आर्गस को यहां के तापमान के काफंट दुनिया के सबसे ठंडे स्थानों में से एक माना जाता है और दोस्तो यहां जोलाइ 2005 में जीनतन तापमान माइनस 82.5 डिगी सेलसेज तक मापा गया था अमुंदें स्कॉट साउथ पूल स्टेशन अमुंदें स्कॉड साउथ पूल स्टेशन अंटार्क्रीका के सबसे ठंडी जगां में से एक है Amundsen Scott Station United States का Scientific Research Center है ये अंटार्क्टिका के एक उंचे टापू पर मौजूद है Amundsen Scott के उंचाई समुद्री तलसे 2,835 मीटर की है एक जगा को देखने के बाद ही लोगों के थंडे पसीने छूट जाते हैं और यहां का बातमान तो इससे भी ज़्यादा थंडा होता है आपको जानकर हैरानी होगी कि दोस्तों 6 मेंदे तक यहां रात ही रहती है जून 1982 में यहां का न्यूंतन तापमन माइनस 82.5 डेगी सेल्सेस तक मापा गया था वाश्टोग विसर्ज सेंटर दोस्तों वाश्टोग विसर्ज सेंटर अंटार्क्टका में मौझूद एक ऐसी जगा है जैसे जारता लोग दुनिया की सबसे थंडी जगा मानते हैं लेकिन आपकी जानकरी के लिए बता दून दोस्तों ये दुनिया की सबसे ठंडी जगा के मामले पर दूसरे नंबर पर है वास्टोर विसल्स स्टेशन दुनिया की दूसरी सबसे ठंडी जगा है ये एक रूसी विसल्स सेंटर है जैसे 1957 में यहाँ पर स्थापित किया गया था जुलाई 1983 को रूसी वॉस्टर विसाल स्टेशन में एक ऐसा तापन रिकॉड किया गया जो शायद ही इससे पहले कभी किया गया होगा जुलाई 1983 में यहां का नियुन्तम तापन मायनस 88.2 डिग्री सेल्सियस रिकॉड किया गया यह तापन होशोडा देने वाला था यह उन जगाओं मेंसे है जहां कोई भी इंसान जिंदा नहीं वैसकता इतने खराब मौसम के कारण ही इसे दुनिया की सबसे सुंसान और खतरनाग जगाओं मेंसे एक माना जाता है अब चलिए जान लेते हैं दोस्तों उस जगा के बारे में जिससे दुनिया की सबसे ठंडी जगा माना जाता है डॉम फूजी को दोस्तों दुनिया की सबसे ठंडा इस्तान माना जाता है डॉम फूजी को वैल करी डॉम के नाम से भी जाना जाता है दोस्तो डॉम फूजी की उंचाई समूदी तल से 12,500 फीट की है अंटार्क्टिका में मौजूद होने की वज़ा से इसका बातावन वेर्थ सुष को ठंडा रहता है गर्मियों में भी यहां का अधिक्तम तापन माइनस 30 डिक्री सेल्सियस रहता है जिससे आप यहां की ठंड का अंदाजा भी लगा सकते हैं वैसे दोस्तो अगर इसके नियुनतम तापनाउन को नजर अंदास करते हैं तो भी यह दुनिया की सबसे ठंडी जगा होगी तो दोस्तो यह तो थी दुनिया की 10 सबसे ठंडी जगा हैं जहां कुछ लोग रहते भी हैं और कुछ नहीं भी आपको हमारे ये वीडियो कैसा लगा और इन दस सबसे ठंडी जगाओं मेंसे आपकी पसंदीजा जगा कौन सी है जहां आप गूमना चाहेंगे हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कीजिए